प्रेमचंद द्वारा लिखी गई दो बैलों की कथा से संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्न के उत्तर बारी बारी से देखते हैं। यदि आप अपने इच्छा अनुसार प्रश्न के उत्तर को देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक और टाइम स्टैम्प्स दी हुई है। आप टाइम स्टैम्प्स की मदद से पसंदीदा प्रश्न के उत्तर को देख सकते हैं। पहला प्रश्न है, झूरी के साले का क्या नाम था? विकल्प है ए गया, बी भैरों, सी मजूर, डी हीरा। उत्तर है ए गया। दूसरा प्रश्न है, बैल का जन्म लिया है तो मरने से कहाँ तक बचेंगे? यह कथन किसने कहा? विकल्प है ए कांजी हौस के चौकीदार का, बी झूरी का, सी गया का, डी झूरी के पत्नी की। उत्तर है ए कांजी हौस के चौकीदार का। तीसरा प्रश्न है, गधे के कौन से गुण उसे राशियों मुनियों की श्रेणी में खड़ा कर देते हैं? विकल्प है ए परिश्रम, बी सहन शक्ति, सी स्वाध्याय, डी त्याग। उत्तर है बी सहन शक्ति। चौथा प्रश्न है, पाठ में दीवार गिरना किसकी ओर संकेत करता है? विकल्प है ए मरने का, बी गुलामी के बंधन खुलने का, सी सहन शक्ति के टूटने का, डी त्याग की भावना का। उत्तर है बी गुलामी के बंधन खुलने का। पांचवां प्रश्न है, हीरा और मोती द्वारा किस कार्य को किए जाने पर गाँव की बाल सभा ने उन्हें अभिनंदन पत्र देने का निश्चय किया? विकल्प है ए उन्होंने डाकुओं को भगाया था, बी वे कसाई को मारकर झूरी के पास वापस लौट आए, सी उन्होंने चोरों को गाँव से भगाया था, डी वे झूरी से बेहद स्नेह करते थे। उत्तर है बी वे कसाई को मारकर झूरी के पास वापस लौट आए। छठा प्रश्न है, इस पाठ में किन पात्रों के मध्य संबंध बहुत मजबूत थे? विकल्प है ए हीरा और झूरी के मध्य, बी मोती और झूरी के मध्य, सी हीरा और कसाई के मध्य, डी हीरा और मोती के मध्य। उत्तर है डी हीरा और मोती के मध्य। सातवां प्रश्न है, झूरी की पत्नी ने दोनों के माथे क्यों चूमे? विकल्प है ए वह उन्हें भगाना चाहती थी, बी वह उन दोनों को साथ देखना चाहती थी, सी उसे अपनी गलती का एहसास हो चुका था, डी उसे बैलों से बहुत स्नेह था। उत्तर है सी, उसे अपनी गलती का एहसास हो चुका था। आठवां प्रश्न है, हम अपना धर्म क्यों छोड़ दे? कथन में धर्म शब्द से क्या अभिप्राय है? विकल्प है ए, रूढ़िवादियों को बनाए रखने से, बी, अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से, सी, धर्म विरोधी बातों को विरोध करने से, डी, कमजोर का शोषण करने से। उत्तर है बी, अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से। नौवां प्रश्न है, लेखक के अनुसार हम किसी मनुष्य को निम्न स्तर का मूर्ख कहने के लिए गधे की संज्ञा क्यों देते हैं? विकल्प है ए, रूढ़िवादियों को बनाए रखने से, बी, अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से, सी, धर्म विरोधी बातों को विरोध करने से, डी, कमजोर का शोषण करने से। उत्तर है बी, अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करने से। दसवां प्रश्न है, झूरी की पत्नी दोनों बैलों से नाराज होकर उन्हें क्या कहने लगी? विकल्प है ए, कोल्हू का बैल, बी, नमकहराम, सी, नाकाम गधा, डी, मूर्ख। उत्तर है बी, नमकहराम। ग्यारहवां प्रश्न है, बैल को गधे से थोड़ा कम सीधा क्यों समझा जाता है? विकल्प है ए, उसके नाकामी के कारण, बी, उसके मूर्खतापूर्ण रवैये के कारण, सी, उसके कभी कभार के अढियल रवैये के कारण, डी, उसके मेहनती स्वभाव के कारण। उत्तर है सी, उसके कभी कभार के अढियल रवैये के कारण। बारहवां प्रश्न है, बछिया का ताऊ मुहावरे का अर्थ है। विकल्प है ए, गधे का बड्ढे भाई, बी, मूर्ख व्यक्ति, सी, नमकहराम, डी, कोल्हू का बैल। उत्तर है बी, मूर्ख व्यक्ति। तेरहवां प्रश्न है, पहली बार गया के घर से भागकर दोनों बैल कहाँ गए? विकल्प है ए, कांजी हौस में, बी, झूरी के घर, सी, मटर के खेत में, डी, लड्डकी के घर पर। उत्तर है बी, झूरी के घर। चौदहवां प्रश्न है, हीरा और मोती किस जाति के बैल थे? विकल्प है ए, जर्सी, बी, पछाही, सी, अफगानी, डी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर है बी, पछाही। पंद्रहवां प्रश्न है, शाम के समय भैरों की लड्डकियां बैलों के लिए क्या लेकर आईं? विकल्प है ए, दो रोटियां, बी, चावल के कुछ दाने, सी, आलू की सब्जी, डी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर है ए, दो रोटियां। सोलहवां प्रश्न है, औरत पर सींग चलाना मना है, कथन किसका है? विकल्प है ए, मोती का, बी, हीरा का, सी, झूरी का, डी, सांड का। उत्तर है बी, हीरा का। सत्रहवां प्रश्न है, पशुओं में कौन सा गुण मनुष्य के गुणों से ज्यादा विकसित है? विकल्प है ए, मन के भावों को समझना, बी, मेहनत करके खाने का, सी, अच्छे बुरे में भेद करना, डी, स्नेह करने का। उत्तर है ए, मन के भावों को समझना। अठारहवां प्रश्न है, हीरा और मोती एक दूसरे के प्रति प्रेम कैसे प्रकट करते थे? विकल्प है ए, एक दूसरे से लड़ेच कर, बी, एक दूसरे को चाट कर, सी, एक दूसरे को देखकर, डी, एक दूसरे के साथ चलकर। उत्तर है बी, एक दूसरे को चाट कर। उन्नीसवां प्रश्न है, किसके डर से नौकर ने बैलों के खाने में खली नहीं मिलाई? विकल्प है ए, झूरी, बी, गया, सी, झूरी की पत्नी, डी, कसाई। उत्तर है सी, झूरी की पत्नी। बीसवां प्रश्न है, हीरा और मोती में यदि गहरी मित्रता नहीं होती तो उनका क्या होता? विकल्प है ए, दोनों कुछ तय नहीं कर पाते, बी, दोनों आराम से घर पहुंच जाते, सी, दोनों विषम परिस्थितियों से लडीडीडीएच नहीं पाते, डी, दोनों समय के अनुरूप चल नहीं पाते। उत्तर है सी, दोनों विषम परिस्थितियों से लडीडीडीएच नहीं पाते। तो ये था प्रेमचंद द्वारा लिखी गई दो बैलों की कथा से संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्न के उत्तर। Learnaculous Classes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।